खेत्री देव ये संसार आपकी कृपा से चलता है श्रिष्टी के कंड कंड में आप वास करते हैं आपके लिए कुछ भी असंभव नहीं मारूती को जीवन दान दीजिये प्रभू कृपा कीची कृपा कीची एसा बोद बालक प्रणाम देव गन कृपा सेविकाउं, जाओ, मारूती के लिए भोजन की व्यवस्था करो, उसे भूख लगी होगी, आते ही भोजन मांगेगा और ध्यान रहे, भोजन कम नहीं पढ़ना चाहिए, अच्छा सुलो, मैं भी चलती हूँ रसुई घर में, अज अपने हातों से भोजन बनाऊंगी अपने लाल के लिए हे करुणा के सागर, हमारे पुत्र की रख्शा कीजिए प्रभू, हमारा पुत्र, हमें सकोशल वापस लोटा दीजिए संभालिये अपने आपको केसरी जी, रिक्षराज जी भगवान शिवशंकर के आप सब पर असीम क्रिपा है, वे ही सकोशल लाएंगे मारूती को, आप धैरिधारन कीजिए धैरिये कैसे धारन करो माराज रिक्षराज, ये भवन दिन रात मारूती की खिलखलाट से गूंजता रहता था, वो, वो मदुर मुस्कान, वो मन मोहक वानी, चारों और एक अलोक एक सुख और हलचल से भरा रहता था ये भवन, और आज, आज देखिए, कितना सन्नाटा पसरा हुआ है, रिक्षराज जी, केशरी जी, इस संकट की घड़ी में यदि आप ही धैरे खो देंगे, तो देवी, अन्यना को कौन संभालेगा, वो तो मा हैं, और मा का हृदय तो बहुत कोमल होता है, भावना ये तो माता पिता की एक ही समान होती है मारहाज रिक्षराज, किन्तु पिता को कठोर बनने का दिखावा करना पड़ता है, मुझे भी मारूति की सुरक्षा की उतनी ही चिन्ता है। सत्य कहा आपने पुरुष कर्तव्यों से बंधा होता है, जबकि नारी की ममता को कोई भी सीमा और कोई भी बंधन बांध नहीं सकता है। यदि आपने धैरे खो दिया, तो सब कुछ बिखर जाएगा, इसलिए आपको तो धैरे रखना ही होगा। हे भगवान, भोले नाथ, अंजना के विश्वास की विजय हो। यही विन्ती है आपसे। शमा करे तुरे देर, अबोद नहीं, उद्धन दी था ये बालत। सबने बार-बार मना किया, समझाया, इसे रोकने का हर संभव प्रयास किया। किन्तो इसने किसी की नहीं सुझी। आज तक संसार में मर्यादा का इससे बड़ा उलंगन कभी नहीं हुआ, जो इसने सूर्य को निगल कर किया। इसकी खोर उद्धन दा के लिए, यदि मैं इसे दंड नहीं देता, तो क्या पुरसकार देता। ए जगत बालक, अब आप ही बताईए, मर्यादा तोड़ने वाला एक उद्धन दी बालक, आपके मर्यादा अफतार श्री राम का सहाय कैसे हो सकता। ए भुलेनाद, आप तो आशुतोष, शिग रही संतुष्ट हो जाते हैं। किन्तु एक बाद भी समझिये। वायुदेव इस बालक को इसलिए जिवित करना चाहते हैं, क्योंकि ये वचन देकर आए हैं इसकी मा को। किन्तु महादेव, इस बालक को जीवन देने का अर्थ है प्रकृती के नियमों को भंग करना। करें। अरे तुम सब ऐसे क्यों खड़ी होब हम मारूती अभी आता ही होगा आते ही भोजन मांगेगा तो क्या कहोगी पहले भी उसकी भूख शानत नहीं कर पाई इसलिए अबोध मारूती सूर्य को फल समझ कर खाने चला गया दुबारा अगर ऐसा हुआ ना तो मां आप क्यों रो रही हैं मत रो ये मां मारूती आएगा आप सब इतने दुखी क्यों लग रहे हैं मारूती आएगा मेरा लाल आएगा बायुदेव भी वचन दिया है मुझे कमल पुष्ट के मुझाने के पूर्ण वो मारूती को सरकुषर लेकर आएगे विश्वास है मुझे अवश्य आएगा हम सब समझ क्यों नहीं रहे हैं मेरा मारूती सरकुषर लोटकर आएगा विश्वास कीजिए मेरा आपको तो विश्वास है ना मेरी बात पर तुम्हें विश्वास है ना हमारा मारूती साकुषण लोटेगा तो तुम्हारे विश्वास पर मुझे भी पून विश्वास है तुम्हारी ममता खीच लाएगी हमारे मारूती को हमारे पास तुम्हारा असीम वादसल्य तुम्हारे सुने आचल को फिर से भर देगा मुझे विश्वास है ना हमारा मारूती साकुषण लोट आएगा हमारे मित्र मारूती को सकुषल हमारे पास लाइए प्रभू हमने तो अपनी मनो कामना लिख दिये इस पत्थर पर इसे नदी में डालने से हमारा मित्र मारूती वापस आज आएगा ना अवश्य आएगा हमारा मित्र मारूती तुम्हे स्मरण है ना सुषिन पहले भी हमने अपनी मनो कामना पत्थर पर लिख कर इसी प्रकार प्रवाहित की थी तब भी हमारी मनोकामना पूर्ण हुई थी सत्य कह रहे हो तुम चलो प्रवाहित करते हैं हे ब्रभू हमारा मारती जहां भी हो हमारे पास सकुषल लोटा है उसके बिन हमारा मन कभी भी नहीं लगता हमारी मनोकामना पूर्ण कीजिए बस इंद्र देश नियबू की दुहाई देकर आप अपने अपकृत्य और अन्याय को उच्छे ठहराने का प्रयास मत कीजिए मारूती कोई असुर नहीं है ना ही उसने आप पर आक्रमन किया था जो आपने उस पर वजब रहार कर दिया इस समस्तस रुष्टी को सुचारो रूप से चलाने का उत्तरदाइत्व मेरा है देवी मैंने वही किया जो एक देवराज को करना चाहिए था देवराज इंद्रदेव इस देवराजपद ने ही आपके नेत्रों पर एहंकार का आवरण ओड़ा दिया है जो ये भी नहीं देख सके कि मारूती ने जो किया वो एक अबोध बालकी बाललीला है महादेव आपको इंद्रदेव के अपकृत्य का निवारन करना होगा मुझे विश्वास है कि आप मारूती को जीवंदान अवश्य देंगे स्वामी मुझे भी विश्वास है प्रफु कि आप निराश नहीं करेंगे विधान का पालन तो सबको करना होता है वायुदेव यदि महादेव को नियम भंग करने होते तो वो भी देवी सती के मृत्यों के पश्चाद उन्हें भी जिवित कर सकते थे किन्तो उन्होंने ऐसा नहीं किया तो यदि मैंने स्विश्टी के नियमों के विरुद चाका इस बालक को दंडित किया है तो मैं आपके समक्ष उपस्थित हूँ पस्म कर दीजिया कर दीजिया किन्तो यदि मैंने अपना कलतवया उचित रुप से निभाया है तो मेरे द्वारा दिये गए दंड को पलटना अनुचित होगा यदि ये दंड का विधालना बनाया होता वायुदेव तो कोई भी नियम भंग करके प्रकृति को उचल पुचल कर सकता था स्रिष्टी कभी भी सुचारू रूप से चल ही नहीं सकती थी इसलिए इंद्रदेव के द्वारा दिये गए दंड को पलटना है मारूपी को जीवंदान देना है तो इंद्रदेव की सहमती के बिना ये हो ही नहीं सकता अन्यथा ये देव मर्यादा का उलंगन होगा इंद्रदेव एंद्रदेव एंद्रदेव एब भोलनात, रक्षा करना मेरी मारूती की. एब भोलनात, रक्षा करना मारूती की. रक्षा करना मारूती की. रक्षा करना प्रभूतू. मारूती मेरा अंच है कि इन तु नियमों का बंधन मेरे लिए भी है नियम तोड़ने के लिए नहीं बनाए जाते मुझे आपसे ऐसी ही आशा थी तरिदेव इन्द्रदेव नियम तो कड़े ही होने चाहिए किन्तु उनमें उदारता और दया का भी स्थान होना चाहिए नियम मात्र सहिता की पोथिया बनकर रह जाएंगे या हत्या और शक्ती प्रदशन के उत्तम सादन बनकर रह जाएंगे इतना तो मैं भी जानता हूँ देवेश्वर अन्यथा आज देवराजपत पर सुशोभित नहीं होता शान्ती और सूव्यवस्ता बनाय रखने के लिए दंड के भई का बना रहना आवश्यक होता है यदि मैंने अपना निर्णे पलटकर इस बालक को जीवन दान दिलाया तो फिर इस पूरे संसार में मेरे दंड से कोई भी भईवित नहीं होगा उचित आप सब बंदे रहिए अपने अपने नियम से किन्तु उदार्ता और दया का स्थान जिस नियम में ना हो उस नियम को मानने वाले भी हिर्द्याहीन और भावनाहीन होते हैं उन्हें औरों की पीडा का एहसास तब होता है जब तक वो श्यम उस पीडा का आनुभव ना कर ले उन्हें और भावनाहीन और भावनाहीन प्रावन ऍाल प्रावन झाल मा ममता और करुणा की मूर्ती है, तो सहन शीलता की देवी है, वो सब के लिए दयावान हो सकती है, सब पर अपनी ममता लुटा सकती है, सब कुछ सहन कर सकती है, किन्तु मा अपनी संतान का गश्ट सहन नहीं कर सकती संतान को होने वाली तमिक सी भी पिड़ा मा के लिए अपहार वेदना के समान होती है भूले ला अबोध है मेरा मारुति उसकी रक्षा करना यदि उससे कोई अपराध हो गया हो और मालक समझकर ख्षमा कर देना उसे प्रभू बहुत छोटी आयूका है मेरा मारुति इसलिए उसे भले बुरे का ग्यान नहीं है और यदि उसे कोई डंड देना ही है तो उसका डंड मुझे दीजिए मैं प्रस्तुत हूँ कि तु मेरे मारुति को कोही कष्ट मत दीची उसके सारे कष्ट सारी पीडाएं उझे प्रदान कर दीची बहुत छोटा है वो उसे कोई पीडा मत दीची प्रस्तुत अपाएं दीची प्रस्तुत अप्रस्तुत पुर्ट जी महवायू देव इस पुष्प के मुर्जाने से पुर्थ आपके पुत्र मारूती को जखुषल आपके समख्च लेकर आओं नहीं कमल मुझा किया कमल मुझा किया कमल मुझा किया तब बुच्चा किया! तब बुच्चा नहीं को भुच्चा किया! को मुच्चा किया! को मुच्च इon! को मुच्चा किया! झाल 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 कबल मुझा के मारुती मारुती आगया मारुती मारुती वायुदेव लाई है मारुती को अंजिना मारुती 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 वहाँ है मेरा मारुती देखा तुमने मारुती को कमल के मुझा पूल मुझा गया है वायुदेव आए होंगे ना मारुती को लेकर कहां है मारुती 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 पिर कहां है क्या हुआ है मेरे मारुती को मारुती मारुती अंजिना months ago मारुती नहीं आया है अभी मारुती नहीं आया है तुम लोफ मिला लो तक्षा-ड्चुशा जाए ॉज़ मिला लोप उने बहल कोज सर दो ॉज़ वरियोpower प्राम्म् प्रसन्नम् प्रसन्न हुए हम एन्न उस मायवी बालक को मार कर प्रसन्न कर दिया तूने हमें असुरों का कार्य एक देफ्ता ने कर दिया रावन के हर शत्रू की दूर्दशा यही होनी चाहिए बस इस प्रसन्ता के समय यदी कुम्ब करन और तरशरा भी होते तो और अनन्द आ जाता हाहाहाहाहाहा जा जाता हुए हाहाहा! एम! एम! भाई! आह आह पो आह कि पार लाई पार इवा पार आब आह उा बार बार आह बड़ बना-थार लेह बना-थार लेज़ आसे पूबादा अटतक बा TÀ वार लेकर आसे नाया हुआ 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 इन सब दीपकों के बुच्छने का क्या अर्थ है क्या संकी देना चाहरा है आप उझे मैंने आपको वायुदेर को सब को मना किया थे कि मेरे मारुदी को दिव्य शक्तियां मत दीजे उसे साधारन बालत ही रहने दीजे कि तुम मेरी किसी ने भी ना सुझी होले नात भली भाती सुन लीजे समस देश्ता संपून दिशाए सभी दिखपाल सुन ले मैं मारुदी की माँ अंजना हूँ आप सब को चेतावनी देती हूँ यदि मेरे मारुदी के साथ कोई अनहोनी हुई है तो अनहोनी होगी इस रिष्टी के साथ होले नात मैं शपत नेती हूँ यदि नारी संतान को जन दे स्रिष्टी में ब्रिदे कर सकती है तो संतान के रक्षा के लिए त्रिष्टी का अंध भी कर सकती है तो सकतान के लिए तो स्वाइब को जाएंग प्रूइरे का अंध था तो स्वाइब तो सकती है तो सकतान चा था फिस वपते है तो स्वाइब एक्षा के तो स्वाइब झाल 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 अन्याय हो रहा है अन्जिना के साथ भी और मुझ बू देवी के साथ भी इस भू अर्थात मेरे उधार के लिए ही सारे देवताओं का जन हुआ है विश्नु देव का रामा उतार हुआ है तो महादेव का अन्शवतार मारूती के रूप में राम की सहायता के लिए हुआ है किन्तो इंद्र देव के अंकार और अप्ट्रित्य ने मारूती के प्राण हर लिए है मारूती के लिए जितनी व्यथा अंजना को है उतनी ही व्यथा मुझे भी है जब तक इंद्र देव मारूती को पुनाह जीवित नहीं करते तब तक मेरे कोप के भागी होंगे ये समस्त स्रिष्टी भी ब्रहमदेव प्राकृतिक आपदाय भोगनी पड़ेंगी जगत को ये पूराश का प्रभाव है ये धरती डोल रही है ये थीवोहे भुलिय बढ़ के गिलग स्वामी एक माँ के दुख से पूरी शृष्टी प्रभावित हो उठीए और उसकी पेड़ा मातरत्वे पेड़ा के प्रतीक है और इसलिए भू देवी भी शोग से भर उठी है स्वामी आपको अंजना के पेड़ा का निवारन करना होगा अंजना की व्यथा मुझे भी जद्जो रही है देवी इन तुम्हे बिवश हूए प्रकरती के नेवों के विर्थ जाकर मैं मारुती को जीवंदान कैसे दे सकता हूए आपन होगा अब वोद मारूति के जीवन का आपके लिए कोई अर्थ नहीं है। अपनी संतान को वापस पाने के लिए तडपती और निर्दोश मा का व्योग था आपको तनिक भी आभास नहीं है। तो फिर मैं भी तो एक नारी हूँ और मुझ मा के लिए यहां पर एक पल भी ठहना और सहनी है। मैं भी आपके द्वारा उत्पन श्रिष्टी से सारा ग्यान वापस ले लूँगी। ग्यान शूनने हो जाएगा ये जगत। ग्यान शुच्छ। ग्यान ग्यान शूनने हो जाएगा शुछ। ग्यान शुच्छ। बन्साओ कर बुझ भी एक शाया करें हुटुरु करें आप मात्र देखते ही रहेंगे, श्री हरी जीवन दान दिलाए मारूती को मैं क्या कर सकता हूँ देवी मारूती को जीवन दान देने के लिए इंद्र देव और अन्य देवों की सहमती अवश्यक है आप सहमती और असहमती की डुबिदा में बड़े रही है जब तक मारूती का जीवन नहीं, तब तक हमारा भी साथ नहीं समस्त जगत श्रीहिन हो जाएगा मेने बिला सारे भोग बिलास लुफ्ट हो जाएगे संसार से स्वन लोख बन जाएगा मानिक बोती सब मिट्टी बन जाएगे बढ़ा से धएगे जाएगे लूएगे लुफ्टी लुफ्टी लोगा का जाएगे हो अएगे सारे लुफ्टी भी जाएगे को भावे प्रावें कर आयों कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ अूआ डूए हुआ अट हुआ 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 अ act बहाँ दे आपका ये अंच जिसे मैंने भी पुत्र समान स्मेह किया था अब मैं उसे आपको लोटा रहा इसके जीवन की सुरक्षा का उस्तरदाई तो मेरा था किन्तु संपूर्ण प्रयास करने के पश्चात भी मैं असफल रहा है इसी लिए मुझे भी जीने का कोई अधिकार नहीं मारूती के अंच के साथ मेरा भी अंच होगा और जाथ ही अंच होगा इस संसार में संचारित होने वाली समस्त वायूक जिन्हें सुचारू रूप से संचालित करने वाले मेरे समस्त अड़तालिस मरूत गर्ण मेरे साथ ही अंच को प्राप्ट होगा लगता है दिवी लक्ष्मी भी रुष्ट हो गई है कर दूट है प्रियम शंकरम सर्वनाथम भजामी लेकिन तो जब ये मेल टूट जाए तो प्रिष्टी समाफ हो जाती है प्रकर्थी का नाश्ट अब मैं करूँगी मारूती की माँ देवी अंजना के दुख ने समस्त मात्र तुशक्ती को अंदूलित कर दिया है इसके तुश्परिडाम समस्त जगत को फोगने पड़ सकते हैं जश्या भूट में पजाए रियम शम्परम सरवणात जगत जगत ऐयो aucun है कि अप अप्रियन bist अप्रियकिझे है अचिमे अप्राग दियव ए ले अप्रuin अझाहो अप्राग के अवरम देलिए मेज भाइन पैयनिक आवाहा आवे अवाइबंद आव धॉकर ऑ消ाण वर्दाब घ्रव हे महादेव, निवारन कीजी अंजना के दुक्का, हे मा महादेवी, आप तो सारे जगत की माता हैं, एक मा की पीड़ा, आप भले बाती समझ सकती हैं, आप ही अंजना की पीड़ा, शान्त कीजी माता यदि स्रिष्टी को बचाना है, सुचारू रूप से चलाना है, तो मारूती को जीवनदान देने के लिए, बाद्य होना ही पड़ेगा सबको, हाँ, अनियथा असमय प्रलाइथी आता है मात विष्टी करता है, नौ मात, संतान को गर्ब में सहेच कर रखना बहुत बड़ी तपस्या है नारी की, भई तपस्या मा को मात्रित्व शक्ती प्रदान करती है, और यही मात्रित्व शक्ती संतान पर स्ने और मंता लुटाती है तो यही मा संतान को संकट में देखकर शक्ती स्वरूपा देवी बनकर सहार करने को भी ततपर हो जाती है यहां तक कि स्विष्टी से लेकर इश्वर तक भी मात्रित्व की शक्ती के समक्ष विवश हो जाते हैं किन्तु प्रभू इंद्रदेव का हट भी तो अनुचित था प्रिये इंद्रदेव स्विष्टी के विधान की आड में अपने अनुचित कार्य को न्याय संगत सिद करने में ततपर थे जबकि महादेव का कथन सत्य है कि किसी भी न्यायक सहिता में उदार्ता का स्थान वो ना ही चाहिए अन्यथा वो सहिता हत्या या शक्ती प्रदशन का साधन मात्र बन कर रह जाती है अपने मद में चूर इंद्रदेव ये भी बूल गए थे कि उनके इस दुश्कृत्य के कारण स्विष्टी को कितनी हाने हो रही थी है जल फल नफ अगनी, देव, संसार सही समस ब्रहमान में उपस्तित मेरे मरुद कड़ो मैं बायू देव, आपका अवाहन करता हूँ आप सा बाय और समाहित हो जाए मुझ में मैं मैंनल ठाइव, आपका अवाहन करता है दुमिती, जै, विराज, समर, दीती सहित, में हम मान्वे उपस्तित, मेरे सभी अर्तालिस मरुद्गनों, जल, खल, लब, अगनी, संसार सहित, तमस्त जमान को वायुहीन कर दो, रोट आओ मेरे पास, यह तुम्हारे अदिश्ठाता, उनन्चास्वे मरुद्गनों, भायुद्देव का अवाहन है तुम सब के लिए, आओ और समा जाओ मुझ पे, लोट आओ मेरे मरुद्गनों, लोट आओ! यह एक आएक अगनी कैसे बुझ गई? यह तो अशुप संकेत है? क्षक अवाओ मेरे मरुद्गनों, mentor दो बिस्टेवरे बेड़ button यह तूर आओ मैरे मरुद्गनों, लोटे मेरे शेगनोंproduct मुझ गभब wesेद्गनों, लोटे मुद्गनों, लोगे गाहर यह, बहें हैं कि मुझ दोगताया मिट जाएगा ये संतार उजड़ जाई कि ये सुष्टी पृत्वी की अधिश्टा त्री भूदेविया आप त्रीदेविया ही नहीं समस्त मात्रत शक्तियाद संतप्त होडी है और फिर अंजिना की पीड़ा भी तो मेरी पीड़ा है ना क्योंकि मारूती का जन्म तो मुझ पृत्वी के उधार के कार्य में प्रभू श्री राम की सहाईता के लिए हुआ था यदि मारूती को जीवनदान नहीं मिला तो मैं समस्त पृत्वी का नाश कड़ूंगी मारूती के जीवन से ही संसार का जीवन जुड़ा है आज यदि मारूती नहीं तो संसार भी नहीं देवराज कुछ कीजिए देवगुरु व्रिहस्पती के बिना देवकार कैसे संपन्न होंगे इन कठिन परिस्थीतियों में देवगुरु के समान हमारा मार्क दर्शन करने वाला कोई नहीं है उन्हें वापस लाना ही होगा प्रक्ट्रिती भी द्वेलित हो रही है देवगुरु इतनी चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं है वरुन देव मैं देवराज उनके कारण नहीं हूँ अपी तु वो देवगुरु है मुझ देवराज इंद्र के कारण मैंने ही उन्हें देवगुरु बनाया है यदि मैं यहां हूँ तो देवगुरु भी देवताओं को मिल ही जाएंगे जायन्स मेरे पुत्र प्रणाम पिताश्री आयुश्मान भबा पुत्र तुम यहां मेरे दर्वार में हाँ पिताश्री आपी ने सुझाव दिया था ना कि मैं भी राजकारेओं में रूचिलू इसलिए मैं आज यहां उपस्तित हुआ हूँ यह तो बहुत अच्छा क्या तो पिताश्री सुना है गुरुदेव ब्रस्पती ने देव गुरुपत त्याग दिया है ऐसा क्या हो गया था जो वो रुष्ट हो गए जायन्स मेरे पुत्र राजकारेओं में तुम्हारी रुचि देखकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हो एक दिन देवरात का पज तुम्हें ही तो संपालना है पुत्र किन्तो तुम अभी अभी आयो राजकार को देखो समझो क्या क्या होता है क्यूं होता है कैसे मैं समस्याओं का निवारन करता हूँ समय के साथ साथ तुम सब जान जाओ जी पिता शरी किस समय की प्रतिक्षा कर रहे हैं स्वामी देवी शची अप यहाँ कुछ बड़ा अनर्थ हो उससे पहले ही हम समल जाए इसलिए मैंने यहाँ आने का निश्चे किया कोई अनर्थ नहीं हो सकता देवी किसे में इतना सास नहीं जो मुझ मा बली देवराजिंद्र को हानी पहुँचा सके अपने चारों और देखिये स्वामी तृदेवियों के रुष्ट हो जाने से स्वार की सारी शोभा श्रीहीन हो गई है सारी चमक लुप्थ हो गई है और जिस संसार को आप नियम पूर्वक चलाने की बाद कर रहे है वहां भी उधल पुधल मची होई है मनुष्यों की वाक शक्ति समाप्थ हो रही है और प्रगृतिक शोब्थो उठी है रयंद अपनी माता को समझाओ कि यह सब मैं भी देख रहा हूँ नेत्रबंद किये नहीं खड़ा हूँ मैं यहां किन्तु नेत्रों से एहम का आवरण हटा कर देखे स्वामी स्रिष्टी संतप्थ है संसार मिटने वाला है मात्राप के एक हट के कारण स्वामी मारुती को जीवन दान दिला दीजिए इंद्राणी मान जाये स्वामी अंजिना की पीडा का अभास मुझे भी है उनके दुखों को दूर कर दीजिए त्रिदेवियों भूदेवी और वायूदेव का गोप स्वता शान्त हो जाएगा और ये संसार मिटने से बच आएगा आप अंजिना के पुत्र को उन्हा जीवन दान दे दीजिए मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए या आप मुझ पर छोड़ दीजिए देवी आप एक माग की पीड़ा क्यों नहीं समझ रहे देवराज कितनी कठिन तपस्या के भल सो रूप उन्हें मारूती जैसा पुत्र प्राप्थ हुआ आप एक माँ से उसके पुत्र को छीनने का पाप क्यों अपने सिर चड़ा रहे हैं और वानर राज केसरी से भी आपके कोई शत्रुता नहीं फिर क्यों बस चाची मेरे कारियों में हस्तक शेप करने का अधिकार किसी को नहीं है आपको भी नहीं केसरी से किसी शत्रुता के कारण मैंने उस वानर बालक पर वज़वभार नहीं किया है मैंने केवल अपना राज धर्म निवाया है प्रकृती के नियमों को जो भी भंग करता है उसे इसी प्रकार दंडित किया जाता है सबस्ष्टी से मरूद कनाओ लोट आओ मेरे पास तुम्हारा अदिश्ठाता तुम्हें पुकार रहा है आओ समाही तो जाओ मुझ में लोट आओ मेरे पास आओ में आपकार रहा है अब मैं उस मरुद का आवाहन करता हूँ जिससे सबको स्वान्स मिलती है जो संसार के सभी जीवधारियों को जीवन देता है ए सभी जीवधारियों को जीवन देने वाले मरुद रान वायू को संसार में संचालित करने वाले मरुद लोटाओ अपने अधिस्थाता के पास और स्वास हीन कर दो इस संसार को है एश्वार ये क्या हो रहा है हमें श्वास लेने में अतनी कटनाई क्यों हो रही है हमें अभज़ आढ जना अचार बहा है हमाह वह में अographic unbel telling हमें क्यों हो भंटो हमें संसार कर र çekफ हमें में दो में आयादा है में जाने क्या हो रहा है यह यह क्या हो रहा है काईक मेरे भी साथ अटक रही है मेरे भी साथ अटक रही है होश्य वायदेव कुपित उटे है ठेले रखिये वानराद केश्री मेरा अनमान सत्या है वायदेव के क्रोध का ही परणाम है ये हतीत होता है प्रान वायव आदिका परसार करने वाले मर्तों को वायदेव ने वापिस घीज लिया है रुक जाओ अंजला प्रान वायू समाप्त हो रही है तुम्हारे प्रान भी सम्कट में पड़ जाएंगे प्रान मेरे प्रान मेरे पुत्र में बसे है यदि मारूती लॉट को नहीं आया तो मैं यही नरित्य करते करते अपने प्रान ज्याग दूगी देख लो देखता हो देख ले ये सारा संसार मा का लाल नहीं तो मा भी नहीं प्रान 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 मा नहीं प्रान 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 लुप ये समस्त संसार पंच तत्मु अगनी जल प्रित्वी आकाश एवं वायू के संगम से निर्मित हुआ है जिस प्रकार मनुष्य की दे का कोई भी एक अंग यदी अपना कारे करना बंद कर दे तो उसकी सारी दे असंतुलित हो जाती है ठीक उसी प्रकार पंच तत्मों में से कोई भी एक तत्म यदी अपना कारे करना बंद कर दे तो ये सारी स्रिष्टी असंतुलित हो जाती है आप, सबकोस इतना विचित्र की हो रहा है, पहरे भुकम्प, और आप बशाने बुझ गई, कोई तो बहुत बड़ी खटना, खट रही है स्रिष्टी में, अन्यथा, इसनी उथल-पुथल कैसे हो सकती है, लंकेश, कुछ तो विचित्र हो रहा है इसरिष्टी में, जिसके कारण श्वास लेना भी दुबर हो गया है, हाँ, तशानन, क्राण के बाद से जैसा सब कुछ गट रहा है, वैसा पहले कभी नहीं गटा, मुझे भी श्वास लेने में कटना ही हो रही है, किन तो क्यों, यहा गुरुदेद, दैत्या, गुरु शुक्राचार्य, कहां है आप, शी गुरुदर संधीची है, आप के दशानन, को आप की आविशकता है, करुदेद, यह क्या हो रहा है, करुदेद, यह क्या हो रहा है, तुरी स्रिष्टी में यह क्या उधल्प उधल्प मची हुई है, श्वास लेने में भी और सहच हो रहा है, लंकेश, आप अपने इस अनंदोच सो में इतने डूबे हुए हैं, कि आपको तो कुछ और दिखाई नहीं दे रहा है, अपने नेत्र सदेव खुले रखें, लंकेश, मूर्थियों पर पसंद होकर, यह जो अनंदोच सो मना रहे हैं, उसी बालक को देवता जीवित करने में लगे हुए हैं, प्रकृति का विधान और स्थृष्टी का भवश्य दोनों आपस में ठकडा रहे हैं, लंकेश, और यही इसका परिणाम है, कि इतनी उठल को दलमची हुए है, नाइस, यह नई हो सकता, देशताओं, इसका मूल्य चुकाना होगा तुम्हें दल्य भोगना होगा, तशानन रावन का, नहीं, यह नहीं हो सकता, अवश्य यह बायुदेव का कार्या है, बायुदेव, आप ऐसा नहीं कर सकते, नारा, नारा, उन्होंने तो ऐसा कर दिया है, इंद्रदेव, उन्होंने अपने सारे मरुद, संसार से वापस बुला लिये, देख लिजी अपने नेत्रों से, संसार भर में कैसी त्राही त्राही मची हुई, प्रान वायु सुमाप दू रही है, संसार, पश्यू पक्षी ही नहीं, मनुष्य भी अचेत हो रहे है, मनस्पती सूख रही है, और यहीं नहीं, अपने देवताओं की दशा ही देख लीजी, यह भी श्वास नहीं ले पा रहे हैं, यह सब आपके कारण हो रहा है देवराज, अभी भी समय है, वारुती को जीवन दान देदीजी, अमेठा बड़ा अनर्थ लुकाएगा, वोड़े दीजी अनर्थ देवर्शी, देवराज इंद्र का न्याय अडिख है, कुछ भी हो जाए, यह निने नहीं पलड सकता, देवराज, अपना हट से आग दीजिए, सब कुछ नर्स हो जाएगा, देवराज, ठिष्टी को बचा लीजिए, उना सोच लीजिए, देवराज, आपका पुत्र भी आपके द्वारा किये गए, अन्याय का दंड भोग रहा है, जयन्स, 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 मेरे पुत्र, संभालो स्वाहम को, हम देश्टा है, भायूहिन हो कर भी, वमारी मृत्यों नहीं हो सकती, अम्रित पान किया है हमने, ये देह ना रहे, तब भी हम जिवित रहेंगे, हम सब अमर है, इस बितिका साहस के साथ सामना करो पुत्र, तुम्हे कुछ नहीं होगा, आपका ये अभीमान, अनर्थ का कारण ना बन जाए देवराज, देवराज होने के अभीमान में, इंद्रदेव ने वायू की उपेक्षा की, बरिणाम सरुप, वायू देव ने अपने सभी मरूतों को बुला कर, ये सिद्ध कर दिया, कि वायू के बिना, इंद्रदेव ये संसार नहीं चला सकते है, इस संसार में कोई भी तुछ नहीं है, सब अपने अपने स्थान पर संपून है, इसलिए हमें अपने पध, एश्वरे और सम्रित्री के अभिमान में आकर, किसी को कुछ नहीं समझना चाहिए, और ना ही किसी की उपेक्षा करनी चाहिए, मैं भी देशता हूं इंद्रदेव, कैसे बचाएंगे आप इस प्रिष्टी को, अब तो आपको भी आभास हो जाना चाहिए, कि ये सब कुछ आपके ही अंकार का परिणाम है, नहीं दे रखो पुस्त्र, नहीं दे रखो, दश्री, हमारी, हमारी स्वास रुक रही है, पुस्त्र, हम कड़े नहीं हो सकते, मैंने तुमसे कहा दो, तुम्हे कुछ नहीं होगा, अमर है हम सब, ऐसी अमर तक किस काम की देवराज, ये तो मृत्यू से भी अधिक पीडा दायक है, प्रान वायू के बिना, आप जी नहीं पाएंगे, और अमरित्पान के कारण, आपके मृत्यू नहीं होगी, ना रायन ना रायन, श्वास हीं दे से, ना तो आप चल पाएंगे, और ना ही कोई कार्य कर पाएंगे, अइसा जीज़न चाहते हैं आप? सबको अपने कर्मों का फल भोगना पड़ता है सौमी, और आपके कर्मों का फल, हमारा पुत्र भोग रहा है. सारा संसार आपके कर्मों का फल भोग रहा है. भूद एविक शुप्त होठी है, एक मा की हायमत लीजे सौमी. जिसके समक्ष दैविये शवित उच्छे. मात्रिद्व शक्ति को पहचानिये, सौमी. मान जाए, ये विनाश होने से रोक दीजिए. देवराज, मान जाए, अपना हट त्याग दीजे. सब कुछ नश हो जाएगा, देवराज. रिष्टी को बचा लीजे. पिदाशीरी, आपका पुत्र, आपके समक्ष स्वास के बिना तडप रहा है. आप मुझे स्वास्त कर सकते हैं. फिर भी आप कुछ नहीं कर रहे हैं. ऐसे अमरात्व को पाकर, मैं क्या करूंगा? मैं ये जीवन त्याग नहीं जा रहा हूँ. पिदाशीरी. मात्र अपने नियमों का पालन करना आपका धर्म नहीं है, स्वामी. प्रजा राजा के लिए पुत्र के समान होती है. राजा का धर्म है, प्रजा का पालन करना. पुत्र की भाती, ना कि उन पे शासन करना शासक की भाती. और उन्हें सहस्त्र प्राणियों के बारे में सोची है, उन्होंने तो कोई आपका नियम भी नहीं तोड़ा. किन्तों इस विनाश लीला के कारण विए सब भी असमय ही काल के गाल में समा जाएंगे. उन्हें पुत्र! उच्ट्र उच्ट। एक प्रान वायू के भी ना प्रान भी शक्ति ही नो जाते हैं देवराइग नहीं ऐसा नहीं हो सकता मैं ऐसा नहीं होने दूंगा मेरे पुत्र तुम्हें उतना होगा तुम्हें उतना ही होगा अब इंदरदी वज़ से किसकी प्रान हरने वाली है पुत्र, पुत्र उठो, पुत्र हे महादेव, लोटा दीचे एक बाकोस का पुत्र महरूती को पुना हमारे पास भेज़ दीचे, कृफा की चे प्रभू इंदरदेव, यदि आप अब भी अपने हट पर अड़े रहे, तो इस स्रिष्टी का अंतन निश्चित है मेरे क्रोथ की जॉला में सब भस्म हो जाएगा तो भू देवी के कारण ये सब हो रहा है नारायन नारायन भू देवी कुछ कीजे देवेश्वर्, इंद्रदेव का हट, श्रिष्टी को विनाश की सीमा पर ले आया है कुछ कीजे देव, अन्यता श्रिष्टी का विनाश हो जाएगा भूदेवी, ये क्या कर रही हैं आप अपना ये कोप शांत कीजिए, आदेश है ये मेरा देवराज, आप मुझे आदेश देने का अधिकार खो चुके है आप चाहे तो मुझे भस्म कर सकते हैं किंतो किंतो भूदेवी संसार नश्ट हो रहा है हाँ तो क्या हुआ आपका स्वर्ग लोग तो सुरक्षित है आपका परिवार, आपका पुत्र सब सुरक्षित है तो आपके पुत्र की व्यथा आपको यहाँ खी चिलाई है अरे मारुती भी तो किसी का पुत्र है उसकी वेदना आपको दिखाई नहीं दी देवराज, आपका ये वज्चर एक महागातक अस्त्र है उसका प्रहार करने से पूर्व, आपको भली भाती सोच विचात कर लेना चाहिए था आपने उस बालग मारुती पर प्रहार किया जिसका जन्म राक्षसों के संधार और पृत्वी के उद्धार में श्रेराम की सहायता के लिए हुआ है इतना घ्रेड़ित कारे करते हुए आपने तनिक भी नहीं सोचा वच्र प्रहार करते हुए आपके हाथ में कमपन नहीं हुआ अब तो अपना ये कोप शांत कर लीजिए शांत? अब ये शांती तभी होगी जब मारुती को जीवन दान मिल जाएगा जाएए और अपनी भूल सुधारिये अनित्हा इस प्रित्वी का विनाश निश्चित है जाएए चले जाएए मेरा शोब अब और मत बढ़ाएए जाएए चले जाएए यहां से ए जगत जननी माता पारवती माता लक्षमी माता सरस्वती मेरा पुत्र जैन्त जीवन के लिए तडप रहा है कुछ कीजिए माता आपका ही आसरा है अपने पुत्र की वेदना आपको यहां तक खीच लाए किसी और के पुत्र की पीड़ा और उससे बिछडने वाली मा की व्यथा का आपका आभास तक नहीं है कि तमा करे माता उचसे बहुत बड़ी भूल हो गई है पुत्र को खोने की पीड़ा का आभास अब मुझे हो गया इंदर देख अपने पुत्र की पीड़ा से तो सभी वैथित होते हैं किन्तु जो सभी के पुत्र को समान द्रिष्टी से देखे उनकी पीड़ा में स्वयम्भी द्रबित हो जाए वही सच्चा राजा हो सकता है चाहे वो धर्ती का राजा हो या स्वर्ख का आप सत्य कह रही है देवी मैं अपने कृत्य पर लच्जित हूँ इंद्रदेव हमारे लिए जैसे आपका पुत्र जयंद है वैसे ही अंजिना का पुत्र मारी है किसी भी बालक का गस्ट या असमे मृत्यू हमारे लिए असेनी है किन्तु आपके कठोर नियमों ने एक अबोध बालक को अपनी मा से दूर कर दिया है उस मा के करुणा मई गुहार ने समस्त मात्रतो शक्ती को संतप्त कर दिया है इसी लिए सारी स्रिष्टी में त्राही माम मचा हुआ है तुम्हारे इस सुष्प्रत्य का फल तुम्हारा पुत्र भी भोग रहा है आप भी समय है इन्तु अपनी भूल सुधार लुए आन्य था आन्या आन्य था झाल झाल महादे शमा प्राथना के साथ निवेदन कर रहा कि समस्त प्रयास करने के पश्चाद भी आपके अंश को जीवन दान ना दिला सक मारूती की माँ को दिया हुआ वचन नामी भस्त इसे लिए मैं योगा अगनी में जलकर स्वयम को स्माप्त कर लूँगा और साथ ही मेरे समस्त मरूत गण भी भस्म हो जाएं भस्म हो जाएं भस्म हो जाएं भस्म हो जाएं उस्म होजाएं ऩुई टूज स्वाटिते हैं अम्यों नाम अम योगनी नमा अम योगनी नमा अम योगनी नमा ए देवागनी, conduz आपका अवाहन करता देवागनी, देवागनी प्रकटू जो अपना वचन नहीं निभा पाए उसका जीवन व्यर्थ है मैं भी अपना दिया हुआ वचन नहीं निभा पाए असफल हो गया अब मुझे तत्व रूप में भी रहने का कोई अधिकार ने अब मुझे पाइ मुझे तत्वे अपना पाइ यह योगागनी, मैं महरुती को जीवन ना लोटा सकू. यह गलाणी मेरे लिए मृत्यू से भी कस्ट कारक. यह योगागनी, इसलिए मुझे अपने में समाहित करूँ. भासम करूँ. भासम करूँ. भासम करूँ. भासम करूँ. संसार भर में त्राही त्राही मची हुई है त्रिदेव. यदि शिग्रे यह कुछ नहीं किया गया, तो प्रलय आरंध हो जाएगी. कुछ कीजिये प्रभु. इस श्रिष्टी को बचा लिजी देवेश्वर. वायुदेव को रोकिये. यह सब मेरे कारण ही हो रहा है. मैं अब सबसे क्षमा चाहता हूँ. बहुत बड़ी भूल कर दी है मैंने. हे देविश्वर. हे श्रीहरी विष्णुदेव. हे परम्पिता प्रम्मदेव. एक बालक पर अस्त्र प्रहार करके बड़ा अपराध किया है मैंने. मुझे एक शमा कर दीजिए. और मारूती को जीवन दान दे दीजिए. किंदो देवराज, आपके नियम? महादेव, यदि संसार के कल्यान के लिए उसमें संशोधन की आवश्यक्ता है, तो शिगरता शिगरही उसमें संशोधन कर लेना चाहिए. मैं भी विधान को संशोधित करके यनियम बनानी की घोशना करता हूँ कि, आज से संसार में कभी भी, कहीं भी, इसी भी दशा में, इसी भी अबोध बालक को मृत्यु दंड नहीं दिया जाएगा. और यदि कोई ऐसा करेगा, तो वो बाप का भागी तो होगा ही, साथ में उससे दंड भी भोगना होगा. भेव, मारूती के कारणी मुझे मेरे अधिकार और करतव्य के मध्य, अंतर का बोध हो गया है. और मुझे ये भी ग्यात हो गया है कि, नियम कभी भी कठोर नहीं होने चाहिए. नियमों में उदारता, ममता, और वात्सेले का भी स्थान होना चाहिए. और आज ये भी सिद्ध हो गया कि मात्रुत्व की शक्ति के समक्ष, दैव्य शक्तियां भी निर्बल है. मात्र शक्ति को नमन है मेरा. जो भटक कर वापस लॉट आए, उसे भटका बनेगे. तुम्हारा नेड़नए सरान ये है, कि इंतु इंद्र, तुम्हें शमा प्राथना के लिए वायुदेव के पास जाना होगा. वही तुम्हें क्षमा कर सकते हैं, इंतु तुम्हें एकारे शीग्र ही करना होगा. तनिक्सावे विलंब बहुत बड़े अनर्थ का कारण बन सकता है. जो आग्या परम्पिता, मैं उनसे भी क्षमा मांग लूँगा. इस निराशा भरे जीवन से मुक्ति दिलाव योगा अगनियों। अब मैं और जीवित नहीं रहना चाहता। बस मी कर दो मुझे। आग्या भरे जीवित नहीं अग्या अत्तिए यह आप क्या करने जा रहे हैं ऐसा अनार्थ मत कीजिए इस अनार्थ का आराम आपने किया था देवराजेंड अब इसका आन्प मैं करूँगा अगरा अन्जना अगर और पन्जना हुआराजूंड़ा देवरा इसका इस मैं। लुप Colonel अजज़ाँ। अजज़ाँ रखे डिρηता मननननन। अजज़ाँ अंजना, आखे खुले अंजना, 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 अंजना? मैं अपने कृत्य के लिए क्षमा मांगता हूं वायुदेव, शमा वायुदेव, शमा, मैं अपना अपराद स्विकार करता हूं, राहू की बातों में आकर मेरी मती फिर गई थी और उपर से देवराजबत का अभीमान पायुदेर सत्य कह रहा हूं मैं घ्रिना हो रही है मुझे अपने आप पर कि कैसे कैसे मैंने एक अबोध बालक पर बज़ब रहार किया बालक अपना हो या किसी अन्यका सभी बालक भगवान का रूप होते हैं उनका मन निर्मन होता है निश्चल व्यवार और नटकट लीलाएं मन को मुहने वाली होती है किन्तु जो भी उनकी लीलाओं का आनंद नहीं ले सकता उसका जीवन व्यर्थ है मैंने मारूती की बाल लीला को उसकी उद्दंडता समझने की भूल की और उस अपरात का जंड मैं भी भूग रहा हूं भायुदेव आप यहां मारूती के वियोग में योगागनी में चलने को तट पर हैं और मैं अपने पुत्र को मरना संदेख कर बिना अगनी के ही चल रहा हूं पुत्र से विछो की वेदना का आभास को चुका है मुझे बहुत विलंब से आभास हुआ देवराज इंत्र अब ना तो क्षमा की आवशक्ता है ना ही विंती या निवेदन की क्योंकि दीपक की जोती भुजने के पश्यात उसमें कितना भी घ्र डाल लीजे जोती पर जुलित नहीं होगी शमा करें योगाग नहीं बस्म करदो मुझे मुक्ति दिलाव मुझे समस्रक्षोब से इस संसार से ये देवादी देव महादेव ये परमपिता ब्रह्मदेव अब आप ही कुछ कीजिए अन्यता सब कुछ नर्ष्ट हो जाएगा आप रभू शिक्र ही कुछ नहीं किया गया तो अनर्थ हो जाएगा इस श्रिष्टी को बचा लीजे देवेश्वर बायु देव को रोकिये पंच तद्वों के स्वामी होने के नाते वायु देव को शान्त करने और उन्हें संचारित होने का आदेश तो हम दे सकते हैं किन्तु ये वायु देव और हमारी मर्यादा का उलंगन होगा यदि ये कारे मारूती ही करें तो इसमें स्रिष्टी का उत्भार और वायु देव का सम्मान है आपका कथन उचित है महादेव इस स्रिष्टी के संचालन हेतु मारूती को जीवन मिलना ही उपाए है झाहिं स्रिष्टी मार्घ का उन्यों च्ष्छी आए लिस ही लिए लाख्य हूए लाख्य चाहिति लाख्याओी। झाल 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 अरे मारूते को चोट लगी थी और कुछ पीरा भी नहीं हुई अरे कितना संदर है ये महादेर प्राभू बोले बाबा प्रणाम प्राणाम ब्रामदेव नचाने क्या होगा अब मारूती क्या कहेगा मुझे देखकर देवराजिंद्र आप भी यहां है आपका वो सुन्दर सा नटखट सा गजराज वो वाला हाती कुशल तो है ना मुझे क्षमा करतो मारूती अरे यह आप क्या कह रहे हैं बड़े क्षमा नहीं मांगते हमने यहीं सीखा है अपनी माता से कि तुब भूल करने वाले को अपराद करने वाले को क्षमा मांगनी पड़ती है मारूती तुम्हारी बाल लीला को उद्दंडता समझ कर मैंने तुम पर वच्र प्राहर किया जिसका दुश परिणाव संपूर्ण स्रिष्टि को भुगतना पड़ रहा है कि यह क्या कह रहे हैं आप मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है बस आप मारूती से बड़े हैं इसलिए आप शमा मत मांग ले मैं छोटा हूं इसलिए एक शमा तो मारूती को मांगनी चाहिए यदि मुझसे कोई भूल हुई हो तो मारूती को ख्षमा कर दीजे आपको क्या हो गया आप इतनी चिंतित दिखाई दे रहे हैं वायूतीव यह वायूतीव को क्या हो गया है वो अगनी में घिरकर क्या कर रहे हैं व्यथित है वायूतीव व्यथित है वायूतीव अपक्या करू वायूतीव वायूतीव एसा मत कीजे दुखी ना हो यह यदि आप दुखी होंगे तो मुझे सी कौन देगा क्रोध त्याग दीजे क्रोध का परिना हानी ही होता है जैसे इंद्रदेव ने क्रोध किया था और मुझे हानी पहुँची थी यदि आप क्रोध कर रहे हैं तो जगत को हानी पहुँच रही है यह आपको मेरा प्रेम भरा आल इंगन गुरुदेव है जापको मेरा भरा आल इना है यह आपको मेरा उंगन चाहरे भर्ली जापकापको है... ये स्वापन है या या तार्थ? ये सब्ते हैं कोई स्वापन नहीं वायूदे मारूती पर आपका पुत्रवत नहीं है पुत्र से बिछडनी की वेदना का अभास मुझे हो चुका है और उसी घोर वेदना से उपजे आपके एक शोब ने संपूर स्रिष्टी को संतप्त कर दिया था मुझे एक शमा कर दीजिए वायूदेर ये सब मेरे कारण ही हुआ है शमा तो मुझे मांगने चाहिए आप सब से इस स्रिष्टी से मारूती के प्रतिस ने और मेरे वचन के कारण मेरे नेतर ये भी न देख सके कि इस स्रिष्टी का अंत हो रहा है मारूती है ही ऐसा जिसे देख कर कोई भी उत्रवत स्नेह करने लगे नारायन नारायन प्रणाम प्रभू आश्चर्य है प्रभू महादेव और भमदेव से देवगन तो मारूती की समीब गए है उसे आशिरवाद और वर्दान देने के लिए किन्तु आप जगत पालक आप नहीं जाएंगे नन्ने मारूती के पास आपको तो सर्प्रतम होना चाहिए वहाँ मैं हूँ महादेवर्शी हे चराचर जगत के स्वामी आपके कहीं भी होने पर कोई संदे नहीं है परन्तु रुद और रुद्रांच से परेकब हुआ मैं तो प्रतिपल मारूती के साथ हूँ और मारूती भी सदैव मेरे हृदे में विराजते हैं किन्तु रामावदार में मारूती से मेरे प्यत्यक्ष मिलन का शुभ मंगल समय अभी दूर है देवर्शी नारायन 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 अंत भला सो सब भला बायू देव मारूती को जीवन दान मिला इनका भला हुआ अब आप से आग्रह वायू देव अपने कर्तव्य का पालन करें स्रिष्टी का भला करें और पुनह वायू का संचार सुचारू कर दीजिए वायू देव इंद्रदेव आग्रह करते हुए बहुत अच्छे लगते हैं अब अश्य इंद्रदेव मेरे कांड संपून स्रिष्टी को कर्ष्ट हुआ इंतो अब मेरे मरूत उन्हां अपना कार्य यथा वत करने लगेंगी उन्हां ये स्रिष्टी सुचारू रूप से चलने लगेंगी देरे समस्त मरूत गणो प्रकाठो जाओ और संपून स्रिष्टी को पूर्व की भाती ही वायू का संचार करो जाओ मेरे मरूत गण। जाओ मेरे मरूत भीज़ प्हार झाल प्हार आपने कर दो दो जपाना है इस दो नहांगा, इस दो कि उनने घ्लागी, हमांगा, जान गासाथ, पार गारी करताशाधा ने माँ पारी करना खारी कि यह तो पिक आप वीर भारी के ली जए उसे ली जाने आपाँदाने जासाधाने टीक पुरा टारी कि ऩयाता है। थक यसकैने करेमा लड जके दो से राइने किल खराएव 여ा 거지 2 अर चानिया उसे cingे जदा झाइए फटू जडैंगार शंदा कि एospी ज जफी हार्ञ हूं। पर हUNG दो भी करेमा फपस पता हार मिझा दोस से तर उसेधो झाल डटाइएहां कि ए Deird है पूनाचेतना में लोटाए हाँ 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 को ठीक होता है अब सब ठीक हो जाएगा अब भुजा आग्या दीच ताकि मैं मारूती को देवी अंजना के सुपूर्द करतू अभी थोड़ा ठहरी है वायुदेव देवी अंजना के पास मारूती को ले जाने के पूर्व हम देवता उसे आशिरवादों से युक्त करना चाहते हैं पास मारूती बहुती तेजस्वी है इस छोटे से बालक ने मुझ जैसे देवता को भी ये सीख दे दी कि किसी को कभी अभिमान नहीं करना चाहिए आज मैं तुम्हें वर्दान देता हूँ मारूती तुम अद्वतिय विद्वान और वक्ता होगे अपने तेज का सौवा भाग तुम्हें वर्दान के रूप में देता हूँ ये ता हूँ तेजा स्वीभाव ये चमक कहा चली गई मारूती मैं वरुन डेव तुम्हें वर्दान देता हूँ कि तुम्हें सदैव मेरे वरुन पाश और जल से सुरक्षित रहोगे नदी, समुद्र या कोई भी जलतत्व तुम्हें किसी प्रकार से क्षती नहीं पहुचाएंगे मैं अगनी देओ तुम्हें वर्दान देता हूँ कि कितनी भी भीशन अगनी हो उसकी ज्वाला तुम्हें किसी भी प्रकार से हानी नहीं पहुचाएंगी अगनी तत्तु का कोई भी दुश्प्रभाव तुम्हारे उपर नहीं होगा मुझ धनाध्यक्ष कुबेर का वर्दान है तुम्हें मारूति तुम कभी भी युद्ध में विशाद नहीं रहोगे तुम कभी भी विचलित नहीं होगे युद्ध में कभी भी आसुरी शक्तियों से तुम्हारी पराजय नहीं होगी मेरे दंड से भी तुम सुरक्षित्र होगे मैं काल देव मैं तुम्हें वर्दान देता हूं मारुति कि तुम्हें किसी भी प्रकार की व्याधि या कोई रोग कभी नहीं हो पाएगा तुम अपनी इच्छा से ही अपनी मृत्यू का वरण कर सकोगे इच्छा मृत्यू का वरदान है तुम्हें काल तुम्हारे अधीन होंगे मारुति मैं विश्व कर्मा हूं देवताओं का शिल्पी और इन समस्त दिव अस्त्रशष्टरों का निर्माता हूँ मैं अस्त्रशस्त्र तुम्हें कभी भी कोई हनी नहीं पहुंचा सकेगा। तुम सदा मेरे अस्त्रशस्त्रों से सुरक्षित रहूगी। मैं तुम्हें चिरण जीवी होने का वर्दान देता हूँ मेरे भी अस्त्र शस्त्र से तुम्हें कभी कोई शती नहीं होगी तेहिक, तेविक और भौतिक तीनों तापों से तुम्हें मुख करता हूँ तेहिक, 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 तेहिक मारुती, आज तुमने वायूदेव के क्रोध को शान्त करके, संकट मोचन किया है, आज से संसार में तुम संकट मोचन कहलाोगे, संकट मोचन, आहा, नारायन, नारायन, संकट मोचन, संकट मोचन, धन्यवाद महादेव मैं भ्रम्मा तुम्हें वर्दान देता हूँ कि तुम्हें कोई भी भ्रम्शाप नहीं लगेगी तुम मिच्छाधारी होगे जब जैसा रूप धारन करना चाहोगे तुम कर सकोगे कोई व्यास्त शास्त तुम्हारी धे को छेट नहीं पाईगा तुम मित्रों और हरी भक्तों के लिए अवैदान बनोगे एवं शत्रों के लिए भैंका काल बनोगे चौदा भुवन एवं समस्त लोकों में तुमारा आना जाना हो सकेगा मेरा प्रमास्त्र भी तुमारा वद नहीं कर पाएगा तुम मावली कहलाओगा तुम मावली कोड़ आत्रों के लिए लागे के लिक सब्से confessغր लिए लिए, लेगे